नमस्कार, spn9news में आपका स्वागत है। एक बड़ी खबर बिहार से सामने आ रही है। लोकसभा चुनाव से पहले नए चेहरे चुनावी मैदान में उतरने के लिए तैयार हो गए हैं। आपको बता दें कि बिहार के लोकप्रिय youtuber Manish Kashyap चुनावी मैदान में उतरने को तैयार हैं। इस बात की अटकलें लगाई जा रही थी कि आगामी लोकसभा चुनाव में उन्हें बीजेपी की तरफ से सीट मिल सकती है। वो किस पार्टी से चुनाव लड़ेंगे इसकी पुष्टि तो अभी नहीं हुई है, लेकिन Manish Kashyap ने हुंकार भरते हुए ये जरूर कंफर्म कर दिया है कि उन्हें चुनाव लड़ने से कोई भी नहीं रोक सकता है। हाल में विवादों में आए Manish Kashyap ने कहा कि चुनाव लड़ने के लिए उन्हें तैयारी करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि वो बिहार की जनता और सभी समस्याओं से वाकिफ हैं। उन्होंने तो यहां तक साफ कर दिया है कि वे किसी भी गठबंधन के साथ लड़ने के लिए तैयार हैं। लोकसभा चुनाव में लड़ने का ऐलान करते हुए Manish Kashyap ने कहा कि बिहार की जनता को अंदर और बाहर वालों ने जमकर ठगा है, लेकिन अब बिहार की बर्बादी की कहानी काले अक्षरों में प्रिंट होकर नहीं आएगी। लोकप्रिय यूट्यूबर ने आगे कहा कि हम कमर कस चुके हैं, इस चुनाव में हम लड़ेंगे भी और जीतेंगे भी। हम बिहारी हैं और हर चीज संघर्ष के जरिए हासिल कर सकते हैं। आपको बता दें कि चुनाव लड़ने का ऐलान करते हुए Manish Kashyap ने पूर्व डिप्टी सीएम और आरजेडी मुखिया tejashwi yadav को खुली चुनौती भी दे दी। उनसे जब पूछा गया कि tejashwi yadav ने 4 लाख नौकरी देने की बात की है, इस पर कश्यप ने कहा 4 लाख से बिहार का पेट भर जाएगा। हम स्टैम्प पेपर पर लिख कर देते हैं कि हम उनसे 4 गुना ज्यादा रोजगार देंगे। उन्होंने कहा कि 20 लाख के स्टैम्प पर लिख कर दे दें और मैं भी 40 लाख के स्टैम्प पर लिख देता हूं कि अगले 5 साल में 40 लाख रोजगार दूंगा। आपको बता दें Manish Kashyap ने आगे कहा कि मैं तेजस्वी को खुली चुनौती देता हूं कि वो जिस पद पे जाएंगे और जितना रोजगार देंगे उसमें मैं 4 गुना ज्यादा रोजगार दूंगा। उन्होंने यहां पर तमाम बातों का खुलासा किया, जिसके माध्यम से ये लग रहा है कि वो tejashwi yadav के खिलाफ चुनाव लड़ते हुए नजर आएंगे।